अस्सलाम वालेकुम क्लास टू, कैसे हैं सब प्यारे बच्चे? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दिल लगाकर आपने अपना काम जो है वो याद करना स्टार्ट कर दिया होगा। सो स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है हमने इंग्लिश की बुक का यूनिट नंबर फोर उसकी रीडिंग कंप्लीट कर ली थी। तो आज हम पेज नंबर थर्टी टू पे अपनी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। सो जल्दी से अपनी ऑक्सफोर्ड मॉडर्न इंग्लिश निकालें, पेज नंबर थर्टी टू, और यहाँ ऊपर जो है वो आज की डेट मेंशन करें। तो क्या डेट है आज हमारी? Eighteen five and twenty one. ठीक है, सब बच्चों ने डेट लगा ली, वेरी गुड। चलें देखते हैं हमारे पास एक्सरसाइज में फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। Complete the following sentences in your own words. वो कहते हैं इन वर्ड्स, इन सेंटेंसेस में आपने अपनी मर्ज़ी के वर्ड्स लगाकर इनको कंप्लीट करना है। ठीक है, फर्स्ट है हमारा Nasir लाइक्ड। आपने बताना है Nasir को क्या पसंद था, कौन पसंद था। हमने ये लेसन पढ़ा है ना, उसको कौन पसंद था? अंकल समी। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? अंकल समी। अंकल समी का यू और एस जो है वो कैपिटल आएगा क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है। ठीक है, तो आपको पता है प्रॉपर नाउन के फर्स्ट फर्स्ट लेटर हम क्या करते हैं, कैपिटल करते हैं। तो ये हमारा सेंटेंस बन गया Nasir liked uncle Sami. Next है Nasir कॉट होल्ड। Nasir ने पकड़ लिया, क्या पकड़ लिया? डॉग की रस्सी। तो यहाँ पे हम लिखेंगे Nasir caught hold of dog's lead. Lead कहते हैं रस्सी को, ठीक है, जो उसने गले में बांधी होती है ना, पट, पट्टे के साथ जो होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? लीड। नेक्स्ट है Nasir's अंकल वॉज। अब आपने बताना है Nasir के जो अंकल थे वो कैसे इंसान थे? जॉली मैन, यानी कि हंसने हंसाने वाले, जिंदा दिल, जॉली मैन। तो ये हमारा सेंटेंस बन गया Nasir uncle was a jolly man. Last है Nasir वाज फ्राइटेंड। Nasir जो था वो खौफजदा हो गया, डर गया। जब वो डर गया था तो उसने क्या करना शुरू कर दिया था? उसने भागना शुरू कर दिया था, यही किया था ना उसने। तो इसका हम, इसके आगे हम लिखेंगे एंड स्टार्टेड टू रन, और उसने भागना शुरू कर दिया। ठीक है, यहाँ तक सबका हो गया, वेरी गुड। अब एक्सरसाइज नंबर टू है हमारी, क्वेश्चन नंबर टू है rearrange the words in the following sentences. अब इन वर्ड्स को आपने अरेंज करना है, यानी कि एक पूरा सेंटेंस है, सेंटेंस के वर्ड्स को आगे पीछे किया हुआ, ठीक है, आपने इनको अरेंज करना है। चाहे तो आप इन पे नंबरिंग कर दें, जैसे कि यहाँ पे हमारे पास कौन कौन से वर्ड्स हैं, box in three lived mice are broken. अब यहाँ पे देखिए आपको एक डब्बा नज़र आ रहा है, ठीक है, और उसके उस डब्बे के अंदर तीन चूहे हैं, ठीक है। सो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि डब्बे के अंदर तीन चूहे हैं, ठीक है। सो उस इस इंग्लिश के सेंटेंस के वर्ड्स आगे पीछे करके लिखे हैं, तो अब हमने इनको इनसे एक प्रॉपर सेंटेंस बनाना है, जैसे कि Three mice lived in a broken box. तीन चूहे एक टूटे हुए डब्बे के अंदर रहते हैं, ठीक है। सो हमने इस सेंटेंस को अरेंज करके यहाँ ऊपर लिख देना है। इस तरीके से आपने ऊपर लिख देना है three mice lived in a broken box और यहाँ पे आपका सेंटेंस ख़त्म हो गया तो आपने क्या लगा देना है, एक फुल स्टॉप लगा देना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास वर्ड्स कौन से हैं। Under shelf box the was my, ठीक है। सो अब यहाँ इसका हमने प्रॉपर सेंटेंस बनाना है, मेरे साथ साथ बनाएं। My box was under the shelf, मेरा डब्बा जो है वो शेल्फ के नीचे पड़ा हुआ है। देखें ये सेंटेंस हमने इन्हीं वर्ड से बनाया है ना, my box was under the shelf, ठीक है। अब इस सेंटेंस को हमने ऊपर जो है वो रीराइट कर लेना है। सो, इस तरीके से आपने ऊपर सेंटेंस को रीराइट कर लेना है, my box was under the shelf, ठीक है। चलें सी देखते हैं। The noise made mice sometimes big. अब इन वर्ड्स को भी हमने यूज़ करके इनसे क्या बनाना है, एक सेंटेंस बनाना है। चलिए बनाते हैं। Sometimes the mice made a big noise. क्या बना सेंटेंस हमारा? Sometimes the mice made a big noise, यानी कि बाज़ औक़ात चूहे बहुत ज़्यादा शोर मचाते हैं, ठीक है। बन गया सेंटेंस। चलें अब यहाँ ऊपर हम इसको रीराइट कर लेते हैं। तो ऊपर मैंने इसका सेंटेंस रीराइट कर लिया, sometimes the mice made a big noise, बाज़ औक़ात चूहे बहुत ज़्यादा शोर मचाते हैं, ठीक है। चलें अब सेंटेंस नंबर डी देखते हैं। I go to away them told. अब इससे भी हमने एक प्रॉपर सेंटेंस बनाना है। सो हम बनाते हैं I told them, मैंने उन्हें कहा, टू गो अवे कि यहाँ से चले जाओ। सेंटेंस बन गया I told them to go away, मैंने उन्हें यहाँ से जाने के लिए कहा। सो इस सेंटेंस को हमने ऊपर रीराइट कर लेना है, ठीक है। इस तरीके से आपने ऊपर रीराइट कर लेना, I told them to go away. Last देखें, a was box said it they nice that, ठीक है। इन वर्ड्स को भी अब हमने अरेंज करके इनसे सेंटेंस बनाना है। चले बनाना स्टार्ट करें। They said, उन्होंने कहा, that, they said that, उन्होंने कहा कि it was a nice box, कि ये डब्बा बहुत प्यारा है। They said that it was a nice box. बन गया पूरा सेंटेंस। चलें ऊपर रीराइट कर दें इसको। सो ये सेंटेंस आपने लिख लेना है, they said that it was a nice box, ठीक है। अब ज़रा नीचे आ जाएं। नीचे है describing words are called adjective, यानी कि ऐसे अल्फाज जो कि किसी चीज़ को बयान करते हैं, किसी चीज़ के बारे में बताते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव। जैसे कि एग्जांपल्स हैं, आ स्टॉमी डे, अब डे यहाँ पे क्या है, नाउन है, और स्टॉमी यानी कि तूफ़ानी। सो ये वर्ड तूफ़ानी जो है ये दिन के बारे में हमें बता रहा है, it's mean stormy यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव। इसी तरीके से अ ब्राइट फेस, एक रोशन चेहरा। अब चेहरा यहाँ पे नाउन है, ठीक है, तो चेहरा कैसा है, ब्राइट है, रोशन है। सो ये वर्ड हमें जो फेस के बारे में बता रहा है, it's mean bright यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव। इसी तरीके से एन ऑफुल साउंड, एक बुरी सी आवाज़, तो आवाज़ कैसी है, बुरी। सो ऑफुल यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है। अब इसकी एक्सरसाइज देखते हैं हमने क्या करना है। Add adjective to the following nouns, write them in your notebook. So हमने सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ही इसको सॉल्व कर लेना है। सो नोटबुक पे हमने नहीं लिखना, तो इसको हम यहाँ पे कट कर देंगे, ठीक है। सो हमें यानी ये काम जो है बुक पे करना है, यानी कि अब हमने इन नाउन के लिए एक एक एडजेक्टिव सोचनी है, यानी कि अ डैश हाउस, हाउस कैसा है, कोई भी आप यहाँ पे वर्ड लिख सकते हैं, a beautiful house, a small house, a big house, ठीक है। सो एन ओल्ड एंड नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे आ है, ठीक है। सो अ न्यू हाउस कर लें, तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ बिग, तो ये मेरा बन गया अ बिग हाउस, ठीक है। नेक्स्ट है अ डैश पैलेस, पैलेस कहते हैं महल को, ठीक है, और महल कैसा होता है, खूबसूरत होता है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखती हूँ कि beautiful, B E A U T I F U L, a beautiful palace यानी कि एक खूबसूरत महल। नेक्स्ट है अ डैश कार, कार यानी कि गाड़ी। अब गाड़ी के लिए हमने एडजेक्टिव लिखना है, तो यहाँ पे मैं क्या लिख रही हूँ, न्यू यानी कि नई, अ न्यू कार एक नई गाड़ी, ठीक है। अ डैश डॉग, और डॉग कैसे होते हैं आपको पता है, जंगली होते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे मैं क्या लिख रही हूँ, वाइल्ड। तो वाइल्ड वर्ड यानी कि जंगली हमें बता रहा है ना कि डॉग कैसा है, सो वाइल्ड यहाँ पे क्या है, एडजेक्टिव है। नेक्स्ट है अ डैश टॉर्च, टॉर्च क्या करती है, रोशनी देती है। सो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, अ लाइट टॉर्च यानी कि रोशनी देने वाली टॉर्च, ठीक है। लास्ट है अ डैश बुक, बुक यानी कि किताब। सो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, और किताब के लिए कोई भी वर्ड कर लें, a story book, a new book, a big book, a heavy book, कुछ भी कर लें यहाँ पे। सो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ हैवी यानी कि भारी, अ हैवी बुक एक भारी किताब, ठीक है। पेज नंबर थर्टी टू की एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट होगी। अब एक एक्सरसाइज का क्वेश्चन हमने पेज नंबर थर्टी थ्री पर भी करना है, सो वहाँ पर भी आ जाएं। Add commas to the following. अब यहाँ पे हमारे पास सेंटेंसेस हैं जिनमें हमने कोमास लगाने हैं। स्टूडेंट कोमाज हम दो क्वालिटीज़ के दरमियान लगाते हैं, यानी कि एक ही चीज़ को बताने के लिए जब दो वर्ड इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि ट्री है, ट्री कैसा है, ओल्ड पुराना, ग्रे अब यहाँ ग्रे क्या होता है? रंग है उसका, ठीक है? यानी कि दरख्त की यहाँ पे दो एडजेक्टिव बयान की गई हैं, सो दो एडजेक्टिव के दरमियान हमेशा यहाँ पे कोमा आएगा, तो हम यहाँ पे क्या लगा देंगे? कोमा, ठीक है। इसके बाद अब यहाँ पे हाउस की बात की जा रही है, घर की। घर कैसा है? लार्ज, बड़ा है, मॉडर्न, जदीद है, यानी कि आज के दौर का है। सो हाउस की यहाँ पे दो एडजेक्टिव हैं, तो लार्ज और मॉडर्न के दरमियान में हमने क्या लगा देना है? कोमा। नेक्स्ट में देखें, he drove a fast red sports car, वो एक उसने लाल स्पोर्ट्स कार चलाई, ठीक है। अब यहाँ पे देखें गाड़ी की दो क्वालिटीज़ हैं, एक तो वो स्पोर्ट्स की है, दूसरी उसका कलर क्या है? रेड। उसकी दो एडजेक्टिव हैं, it's mean red और स्पोर्ट्स के दरमियान क्या आना है? कोमा आएगा। उसके बाद the room was dirty dark and empty, कमरा जो था वो गंदा, अंधेरे वाला और ख़ाली था। अब यहाँ पे देखें उसकी तीन क्वालिटीज़ बताई गई हैं, लेकिन दो के दरमियान उन्होंने एंड लगा दिया है। It's mean dirty और डार्क के दरमियान हमने क्या लगा देना है? कोमा लगा देना है, ठीक है। सो कोमा का यूज़ आपको आ गया। I hope class to आज की एक्सरसाइज आपको ईजी लगी होगी। इसको आपने नीट हैंड राइटिंग में अपनी बुक पे सॉल्व करना है at page number thirty two and page number thirty three, और इसको अच्छे तरीके से याद करना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम इसकी नोटबुक वर्ड स्टार्ट करेंगे। तब तक इसे अच्छे तरीके से याद करें और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।